जैंद बने मातरम भारत मता की जै मेरे प्यारे देशवासीो आज का ये दिन हम सभी के लिए कितने जखेंगा कितने घाओ दे गया मेरे प्यारे देश वाशियो आज जमु कश्मीर के पुलबावों में हुए आतंकी हमले में हमने अपने देश के चालिस सुपूतों को खोया हमें जखम हर दिन हर रोज खाते आ रहे हैं बड़े दुक की बात है कि मेरे देश के जवान मेरे शहद के बीर अपनी इस मत्र भुमी के लिए अपना सर्बोच बलिदान कर गए हमारी आजादी के लिए हमारे सुक्चैन के लिए किसी माँ ने अपना बेटा हो दिया किसी पत्री ने अपना सुहाख हो दिया किसी बहन ने अपना भाई इस देश पर इस मात्र भूमी पर कुर्बान कर दिया और आज जो लोग हमारे बीच में नहीं है उन्होंने अपनी शहादत इस मात्र भूमी के लिए दी मेरे प्यारे देश बाशियों आप सभी का प्यार आप सभी का आदर आप सभी का शने भारतिया सेना के प्रती बना है यह पूरे देश के सैनिकों के लिए गर्ब की बात है लेकिन जब ऐसे मारमिक पल हमारे जीबन में हमारी जिन्दगी में आये दिन ऐसी घटनाएं जम्मु कश्मीर में होती है और घटनाएं जो हमें अंदर तक जखजोर देती है आज जम्मु कश्मीर के पुलवाओं में जो आतंकी हमला हुआ हमारे देश के सैनिकों के मेरे सियार पी आप के भाईयों के शबों के चितरे उड़ा दिये गए बड़े दुख की बात है बड़ा सोचनी और चिंतनी अविशय है मेरे प्यारे देशवाशियों एक देश का सैनिक सदेव अपनी मात्र भूमी के लिए अपना तरबोच बलिदान देने के लिए तयार रहता है लेकिन अगर हमारे देश के राजनेता उस देश के सैनिक सहादत पर राजनिती करते हैं मैं उन्हें कहना चाहूंगा आपको बोलने का दिकार है आप बोलिए आप देश के राजनेता है आप राजनिती कीजिए लेकिन बात जब देश के सैनिक की आती है उसकी शहदत की आती है आप अपने परिवार अपने बच्चों को अपने किसी परिवार के स्दस्य को देश की शर्दों पर भेज कर देखि की शहादत के उपर राजनिती कर रहे हैं उन घटिया लोगों को शर्म आनी चाहिए अगर उनका बेटा उस हमले में शहीद हुआ होता तो मैं कहना चाहूंगा क्या वो आज भी राजनिती करना चाहते यह बड़े शर्म की बात है बड़े दुख की बात है हिंदोस्तान इतना बड़ा गम जहेल रहा इतना बड़ा आतंकी हमला हमारी देश के सेना के उपर हुआ और हमारे देश के 40 बीर अपनी शहादत का जामिस वतन के लिए पिया लेकिन वो सत्ता के चंद कीड़े जिने उस आतंकी हमले में भी अपनी रोटियां सेकने की पड़ी है उन्हें शर्म में हैं और ना जाने कितनी बेदना है उस मा को अपने बच्चे के गम में हो रही है ना जाने क्या उस हमारी बहन जिसका स्वाग उजड़ा है उनके उपर क्या बीत रही है और हमारे देश के व बुद्धी जी भी कुछ एक राज नेता है अपनी रोटियां सेकने के लिए गटियां ब्यानबाजियां कर रहे हैं यह बहुत ही दुखद और चिंतनी अभिशय है मेरे प्यारे देश माशियों मैं भारत सरकार से उमीद करता हूं कि जिस प्रकार उड़ी हमले के बाद भारतिय सेना ने सर्जिकल स्ट्राइक की थी आज हिंदोस्तान फिर से यह चाहता ह है कि फिर से दूसरी सर्जिकल स्ट्राइक की जाए अगर हमारे देश के मेरी देश की सेना के 40 वीर शहीद हुए हैं तो आज हिंदोस्तान को जुरूरत है उन 40 के बदले 400 सरकाटने के उन 40 उन अतंकियों को खतम करने की लेकिन मेरे प्यारे देश्वाशियों कब तक हम एक धौस सहते रहेंगे कब तक हम जम्मु कश्मीर में अपनों के अर्चियों को कांधा देते रहेंगे बहुत हो चुकी मकारी बस बहुत हो चुका हस्ताक्षेप अब हमें मुझे तो यह लगता है कि अगर दिल्ली की सरकारें अगर आदेश दें तो जितने आतंकी जम्मु कश्मीर में ये सारे जितने भी अलगावादी नेता जम्मु कश्मीर में रहे हैं ये सारे उनी के कुक पामा का वहीं पर और जहांँ पर हमला हुआ वह आतंकी वहीं का लेकिन जम्मो कश्मीर के लोग वो सभी लोग देश के गदार हैं जो उन पत्थरबाजों को शय दिये जारहें और वही पत्थरबाज आए दिन उन आतंकियों के साथ मिल करके मेरी देश की सेना के उपर हमले करते हैं मेरे प्यारे देशवाशियों भारत भारतिय सेना आतंकियों को दबाने में भारतिय सेना दुनिये किसी भी मुल्क से बदला लेने में सक्षम है लेकिन जब इस प्रकार की घटनाएं मेरे देश में होती है और मेरे देश के नेता उन घटनाओं को राज चर्पिता कश्मिर्थ होगा पाकिस्तान हीज़कर होगा वाइरल हुई सबी का भरफूर्पार्फ झार्प मिला था hisr हो हमुधई झाओं की कभी आज डूबारा हमारे देश करेंगे कि हमारे देश की सेना के उपर सर्जिकल स्ट्राइक करने के बाद वो लोग फिर से इतनी बड़ी बारदात को अंजाम देंगे लेकिन आज वो हुआ है वो आज नहीं वो आए दिन भी हो सकता है इतने सुरक्षा की इंतजाम होने के बाद भी अगर आतंकी सेना की गाड़ी के ओपर हमला करते हैं सेना के भानों को अगर शिकार ब हमला हो और चाहे आज पुलबावा में जो हमला हुआ हो हम लोग हमेशा शांती चाहते हैं मेरे देश के सैनिक हमेशा लोगों के साथ अमन चाहते हैं हमें कभी नहीं चाहते कि हमारी बज़ा से कोई बेगुना मारे जाए लेकिन आज बगता गया इंदोस्तान को कड़ा को अपना रुख पाकिस्तान के खिलाप और अतंके खिलाप टड़ा करने का मेरे प्यारे देश बाशियो अगर इसी परकार हमारे देश के सैनिक आए दिन मरते रहे नजाने हमें कितने घौहरोज मिलते रहेंगे मुझे लगता है कि आज के बाद अगर भारतिया भारत सरका के आँखे नहीं खुली तो मुझे लगता है कि कभी भी नहीं खुल पाएगी चुनाओ आएंगे चुनाओ जाएंगे देश में पार्टियां चाहे कोई भाजपा हो चाहे कोई भी पार्टी की सरकार हो लेकिन मेरे देश पर इस प्रकार के आतंकी हमले होते हैं मेरे देश क वी सेनिकों को जो शिहरदों पर हम आपकी सुरक्षा के लिए खड़े हैं जब मामला उनकी सुरक्षा से जुड़ा हो या जब भारतिय सेना के जवानों की इज़त मान का फैसला हो सेना के हाथ खुले छोड़ देने चाहिए सेना के हाथों को बेडिया नहीं डालनी चाहिए हो चाहिए अगर पाकिस्तान अगर कश्मीर में आतंकबाद का सफाया करना होगा बे गुनाओं को भी मारना होगा क्योंकि कुछ एक लोग जो पत्थरबाजियों के हमदर्द और हिमाईती बने हैं उन सभी को रास्ते से हटाना होगा क्योंकि वही लोग आज जमुकुश्मीर में हैं जो भारतिय सेना के जवानों को पत्थर मारते हैं थपड़ मारते हैं चांटे मारते हैं भारतिय सेना के ओपर पत्थराओं किया जाता है लेकिन फिर भी जम्मु कश्मीर की पूर्व सरकार, माननीय मुख्य मंतरी में मुवावुती जी उनातंकियों को अपनी रिष्टेदार कहती है, उन्हें कहती है कि ये हमारे बच्चे हैं, और यहां के नागरिक है, जो शक्स माँ भारती के खिलाप खड़ा होता है, वो देश मुख्य मीर में जहां भी कोई भी पत्थर बाज दिखे, उसे बड़ा होने से पहले ही उसका सरकलम कर दिया जाए, क्योंकि आज पत्थर मारेगा, कल गोली चलाएगा, परसो अतंक वादियों के साथ मिलकर के मेरे देश के सैनिकों के उपर हमला करेगा, मेरे प्यारे देश भाशियों, इतना बड़ा गम हमें मिला, आज सारा हिंदोस्तान, सारी दुनिया, हम उन सैनिक परिवारों के साथ हम लोग खड़े हैं, विश्व की सारी सक्तियां उन लोगों के साथ खड़ी हैं, उन साइक परिवारों के साथ खड़ी हैं, लेकिन आए दिन 36 गड़ के सु जोर पड़ रहें कि मुनातंकियों से लोवा नहीं ले सकते मेरे प्यारे ज़रूरत है हम सब को भुलंद आवाज के साथ एक जुट होने की और भारत सरकार को कड़ा निरने लेने की मुझे लगता है कि जम्मू कश्मीर में भारतिय सेना को फ्री हैंड छोड़ देना चाहिए आतंकबादी अगर जम्मू कश्मीर में आतंकबादी चाहिए जिस भी घर में पना ली है उस घर को ही उड़ा देना चाहिए उस घर पर ही धावा बोल करके उस घर में पल रहे उन सपोलों को खतम कर देना चाहिए जिनकी बजह से आए दिन हमें अपने देश के वीर सेनकों की शहादत पर हमें दुख जेलना पड़ रहा है मेरे प्यारे देश बास्यों बहुत से आप लोग जुड़े हैं मेरे भाई यहां पे आप सभी काज हम सभी लोग अपने देश के उन्सेट परिवारों के साथ खड़े हैं मेरे भारत मां के जिस लाल निस मात्रगुमी के जो हमारी बैन पितवा हुई जो हमारे बच्चे अनात हुए जिस मां की गोदी सुनी हुई आज सारा इंदोस्तान उस मां के साथ खड़ा है उस बेटे के साथ खड़ा है लेकिन पॉलिटिकल पार्टियों को जो राजनेता है उन्हें सिर्फ रोटियां सेख नहीं है मैं उ देश के किसी बर्दीधारी स्गठन में भेज के देखो तब पता चलेगा श्रदों की इफाज़त कैसे होती है और अपनों के बिछुणने का गम और दर्द क्या होता है लेकिन आप सिर्फ एसी कमरे के अंदर से रन्निती बनाना ओ बात अच्छी नहीं है आप एंटी स्टेटमेंट्स दे ओ चीज अच्छी नहीं है आज पुरा देश गम में डुबा है और सारा देश ये चाता है कि हम सभी लोग अपने उन 40 शहीदों का बदला लें और हम लोग एक जुट होकर क उन शहीद परिवारों के साथ खड़े हों हम अपनी संबेदने अपनी भाबने उन मा भारती के शहीद परिवारों के साथ रखें और इस प्रकार की जो बयान बाजियां अपनी पोलिटिकल रोटियां सेखने के लिए कई कर रहा है वो बंद करे उड़ी हमले के बाद भारत अतंकी हमला हुआ, उसके बार भी चंद पार्टियों के लोग, कुछ लोग जिने सिर्फ राजनिती की पड़ी है उन्हें किसी कोई भर्ष नहीं पड़ता किसी का बेटा है, किसी का मरे किसी का जाए, लेकिन जब अपना परिवार का अगर कोई मरता है अपने परिवार का सहीद होता है दुख सिर्फ उसी परिवार को होता है चार दिन के लिए चार दिन के लिए लोग मिडिया में उन सहीदों के फोटो लगाएंगे उन सहीदों की पोस्ट सेयर करेंगे लेकिन पांचवे दिन उस परिवार को ही वो गम झेलन पड़ता है जो दुनिया का सबसे बड़ा घमु सईग परिवार को मिला है। उसके बच्चों को पुरी उम्र sì जिनके सर से बाप का साया उट गया उन बच्चों को सारी उमद अनात fiber और उस फारी बहन को जो अपने सुहाथ का इंत-जार कर रही थी शारी उमर उसे विद्व देता है हम आपके लिए अगर उन्होंने अगर हमला अपने उपर नहीं सहा होता तो वो आतंकी किसी और को मारते हमा हमारी शुरक्षा के लिए मेरे देश के सैनिक खड़े हैं और हम आप हम आपके लिए मेरे देश के जवान हर रोज सरदों पर शहीद हो रहे हैं लेकिन फिर वलिदान देकर के लिए अपने प्राण मात्र भूमी के लिए त्याग कर रहा है उस सेनी के प्रती आप इतनी छोटी मान सिकता और छोटी सोच रखते हैं आप से आप से घटिया लेबल का कोई लोग हो ओई नहीं सकते मेरे प Cute मैं उमीद करता हूं मानने प्रधान मंत्री निरेंदर मोधी जी आपके निरनänderएं हमेसा देश हीत में कड़े रहें माने प्रधानमंत्री जी आपने कड़े निरने इस मातरभुमी के लिए इस देश के लिए दिये बहुत कुछ आपने पने पांच साल में मेरे भारत को दिया भारतिय सेना को आपने सक्त किया आपने भारतिय सेना के आद उनकी करण के लिए कड़े फैसले लिए राफेल जैसा विमान भारतिय सेना में आना अपाचे हलिकाफटर जैसा भारतिय सेना में चिनूक का भारतिय सेना में आना भारतिय नौ सेना के लिए कई कड़े फैसले लेना हम आपके फैसलों का स्वागत करते हैं और सर्जिकल स्ट्राइक जो उड़ी हमले के बाद होई थी, आज भारते चार आएक एक सर्जिकल स्ट्राइक, फिर से पार्ट टू, पुलबामा हमले के बाद भी होनी चाहिए, उन अतंकबादियों के खिलाप अंतरास्त्री अस्तर पर भी कारवाई करनी चाहिए, और पाकि इसापनी मात्र भूमी के लिए हमने सभी लोगों के लिए हम सदय पसुदेव सन्देव कुंद्धू को मान करके चले हैं और हम सरवेव वंतु सुखिना सरवे संतु निरामय सरवेव द्राणि पश्यंतू माका चिंदुक भाग वबेत हम हम अपनी संस्कृति को बढ़ाने के के लिए हम एक अहिसा के पुजारी बंद करके आगे चलें लेकिन जब इस प्रकार के हमारे देश में आतंकी होने के बाद भी हम लोग इतना बड़ा गम अगर बिना चुप रहे सह जाएं तो हमसे बड़ा सांती प्री अभी कोई नहीं हो सकता आज जुरूरत है देश को कड़े फैस ले लेने की देश हित में अच्छे निर्णे लेने की और मेरे देश के सेना के लिए उन जवानों का मनोवल पढ़ाने की और जब भी आवान होगा आज देश की सेना के साथ पुरा देश खड़ा है मेरे देश के बहुत से क्रांतीकारी युवा आज भारतिय सेना के साथ कड़े है और शरदों पर जाने के लिए तयार कड़े है। हम देश की शरदों पर माह्त रखशा करना चाहते हैं लेकिन अंजाम चाहे जो भी हो मेरे देश का हर यूबा आज M juist के लिए अपना प्राण अपना बलिदान देने के लिए तैयार खड़ा है लेकिन जब वो देश का सैनिक अपने मात्रभूमी के लिए प्राण ने चौबर करता है मेरे देश के सभी सबासो क्रोड देशबासियों का एक रतर्वे बनता है कि हम आज पूरे जोश और पूरी मा मात्रभूमी पर कुरबान हुए और मैं उस बहन को नमन करता हूँ जिसका सुहाग इस देश के लिए उजड़ा इस मात्रभूमी के लिए कुरबान हुआ और मैं उस अनात बच्चे के सर पर से जिसके बाप का साया उठा उसके लिए भी मैं इश्वर से मंगल कामना करता कि उनको आप इस दुख की घड़ी में इस सदमे से उबरने की ताकत दे इस सदमे से उबरने की हिम्मत दे और उन सईद परिवारों के साथ पुरा देश खड़ा हो हो सके हम उन परिवारों के लिए अपने और से पूरी तरह से स्मर्पित हैं और क्योंकि ना तो हम उस मां को बेटा लटा सकते हैं ना उस बेहन को हम सुहाग लटा सकते हैं और ना ही उस बेटे को हम बाप लटा सकते हैं लेकिन हम सदे बाप के साथ हैं आपका अबलिदान पूरा हिंदोस्तान याद करेगा, आपका अबलिदान सोरणी मक्षरों में लिखा जाएगा, आपके बेटे, आपके पती, आपके भाई, आपके बच्चे ने इस देश के रिजो कुर्वानी दी, उसे सारा देश याद रखेगा, मेरे पहले देश वाशि हैं, लेकिन करना उन शर्द के वीरों को है, जो रनबीर देश के वाँ डटे हैं, आज मेरा पुरा देश उनके साथ खड़ा है, हम सबी लोग उनके साथ खड़े हैं, हमारी भावनाय, हमारी संबेदनाय उनके साथ खड़ी है, उन परिवारों के साथ हम खड़े हैं, लेकि कई नहीं कई हम लोग यह चाहते हैं कि मेरी देश की सरकार उन अतंकियों से बदला लें मेरी देश की सरकार अगर फिर से सज़गर स्ट्राइक करें और जो हमारे देश की सहीद हुए उनके परिवारों के लिएक श्रधांजली होगी लेकिन चलो फिर भी हम सभी लोग अपने देश की सरकार के साथ बने रहें मैं आप सबसे अनुमती चाहूंगा और यह उमीद करता हूँ कि आप सभी सदेश के सैनिक के प्रती इमानदारी से पेश आएं आप संबान उनका कीजिए क्योंकि बोलना बहुत आसान होता है लेकिन माइनस 50 टेंपरेचर पे सरवाइब करना और वहाँ पर जहां आपको सामने दिख रहा है कि मौत सामने खड़ी है फिर भी आप सीना ठो करके आप उस सरद पर जाते हैं और धन्य है ओ मा जिसे पता है कि मेरा बेटा नजाने कब गोली का शिकार सरद पर हो जाएगा फिर भी सीने पर गोली खाने के लिए शरद पर खड़े हैं मेरे प्यारे देशवाशियों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और हम सब उन देश के शहित परिवारों के साथ खड़े रहों मेरी और से उन सभी देश के परिवारों को भाव निश्र धांजली अर्पित करता हूं जैंद बने मातरम भारत मता की जै